कल की बात करें तो ऐसा लग रहा था कि जैसे मार्केट में एक बड़ा भूचाल आ गया और मार्केट यहाँ से बहुत करेक्ट होने वाला है। ग्लोबली सब मार्केट गिरे थे। कल रात तक जब मैंने मैं सोने से पहले मार्केट देखा था, ऑफकोर्स निफ्टी इतना डाउन नहीं था, लेकिन dow jones और Nikkei ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट Nikkei तो 8% डाउन था, dow jones भी 3% डाउन था, nasdaq 5% डाउन था। ये देख के तो लग रहा था भाई सुबह तो वापस कल अच्छा खासा मार्केट गया, लेकिन सुबह उठते तो देखते क्या है, सब कुछ अप है, पूरा global market up and overall सभी स्टॉक्स बढ़ने लगे, सभी मार्केट बढ़ने लगे। और अपना मार्केट भी देखिए, अभी 200 पॉइंट निफ्टी अप था इनिशियली, अभी जब मैं ये वीडियो बना ऑलमोस्ट 170 पॉइंट्स अप है। ये हो क्या रहा है ना, it's so unpredictable to actually know ना वेयर मार्केट is going. इसलिए बोलते हैं ना कि भाई ये ज्यादा हाई लो पकड़ने जाओगे तो आपकी गाड़ी छूट जाएगी। अब ऐसा नहीं बोलो कि गाड़ी छूट गई यहाँ से मार्केट नीचे नहीं जा सकता है, लेकिन एक चीज तो तय है कि ये सब अपने बस के बाहर की बात है। कोई भी बंदा, अगर मैं सच बोलता हूँ, मैंने कल टीवी देख रहा था शाम को, क्योंकि पूरे दिन यही चल रहा था, काफी वीडियोस भी मैंने आपके सामने बनाए, लेकिन वही है जो भी एक्सपर्ट है, बड़े-बड़े एक्सपर्ट, ऐसा नहीं कि छोटे-छोटे एक्सपर्ट, टीवी में बोल रहे कि भाई ये अब 10% करेक्शन होगा यहाँ से 15%, अभी तो ये गाड़ी स्टार्ट हुई है, येन क्रेडिट तो जस्ट स्टार्ट हुआ है और बहुत आगे जाएगा, यूएस बहुत गिरेगा, रिसेशन में चला गया, 2 दिन में फेड तो आके बेसिकली आपका कट करेगा इंटरेस्ट रेट, इमरजेंसी मीटिंग होगी, तो काफी बातें चली थी, लेकिन हुआ क्या, पूरा उल्टा। तो यही मार्केट फोर्सेस होते हैं ना, it's very very difficult to preempt क्या चीज होने वाली है। एज ए रिटेल इन्वेस्टर हमें ये चीज हमेशा ध्यान रखें, भाई अच्छा स्टॉक अच्छे दाम में मिलते तो लेना चालू कर लो, ज्यादा सोचो मत, क्योंकि यहाँ किसी को पता नहीं, किसी ने सोचा नहीं था कि मार्केट में इतना रिबाउंड हो गया। अगर हम लोग Nikkei बात करें तो Nikkei 31% डाउन गया पिछले एक वीक में, और जैसे वो कल 9% डाउन था फिर वहां से एक Recovery आई, ठीक है, और वो ऊपर चले। सिमिलरली dow jones भी पंद्रह बीस परसेंट के आसपास है, वहां भी एक Recovery आई। क्यों? क्योंकि एक ओवरसोल्ड पोजीशन थी। और एक दूसरी बड़ी खबर आई जो यूएस में आई थी कि भाई हम लोग यहाँ जो रिसेशन की बात करें, लेकिन पीएमआई डेटा है विच इज ओके, और पीएमआई डेटा बहुत ही एक अच्छा इंडिकेटर होता है जो बताता है कि भाई कंट्री क्या रिसेशन में जा रही। तो आई थिंक वो 51 52 आया और वो काफी अच्छा था, और जिससे कॉन्फिडेंस आया और Market Recovery होने लगी। और सबसे पहले जापान में Recovery चालू हो गई ओवरसोल्ड पोजीशन में, अब 31% गए था। अगर इस साल में, पूरे साल में, पिछले एक साल में देखो तो जापान 40% से गिरा था। तो अब देखो यार, एक सिंपल सी बात है, जापान जिसने 25 साल में ना कोई ग्रोथ ही नहीं है, 1 और 2% से भी नीचे ग्रोथ रहा है, 17 साल से तो माइनस 0% इंटरेस्ट रेट चल रहा है। वहां अगर आपका मार्केट इतना भागने लगेगा जीडीपी ग्रोथ नहीं, तो एक साल में चालीस परसेंट, तो वो ओवर वैल्यूड ऑलरेडी हो चुका था। और वहाँ ही कैसी किस्मत है, पच्चीस साल बाद आपका मार्केट बढ़ रहा है, ऑल टाइम हाई टच कर रहा है और वहीं से वापस थर्टी परसेंट गिर गया, फिर एक वापस बाइंग आती और वो मार्केट को नौ परसेंट ऊपर ले। तो उसके साथ साथ यहाँ ऐसा भी हुआ कि यूएसए चलो भाई रिसेशन नहीं है, नहीं आएगा, और वो भागने लगे। और बातें चल रही थी कि भाई इमरजेंसी मीटिंग होगी, फेड आके इंटरेस्ट रेट कट करेगा, ऐसा कुछ नहीं हुआ। देखो फेड एज ए एजेंसी ना, वो हर एक मार्केट बिहेवियर पे अपना जजमेंट नहीं दे। जस्ट मार्केट गिर रहा है तो फेड आके रोकेगा ऐसा नहीं, unless unless there is a systematic collapse in the economy. जैसे कोविड हुआ, सडनली कुछ हुआ, लोग मर रहे हैं, सडनली बहुत आम आदमी को प्रॉब्लम तो आके, लेकिन शेयर मार्केट पे बेस पे कभी भी कोई भी गवर्निंग होती है, जैसे आरबीआई है या फेड है या वो अपने रूलिंग नहीं चेंज करती है। तो उन्होंने बोला है सितंबर, तो सितंबर में कहेंगे। लेकिन हाँ, एक चीज तो तय है, जयंत पावल सोते सोते ना हमेशा देखते तो रहते होंगे भाई Nikkei कहाँ है, भाई dow jones कहाँ है, फ्यूचर dow jones फ्यूचर कहाँ है, वो और यूरोप मार्केट क्या करे, उनकी नजर तो रहेगी रहेगी। लेकिन देखो ये सब पॉलिसी रातों रात चेंज नहीं होती। और ऊपर से एक चीज भी अगर होती है तो बहुत ही ड्रास्टिक स्टेप्स लेने हो, यानी कुछ कहते हैं ड्रास्टिक खराब चीज हो गई है तो आते हैं फेड सडनली रेट कट, जो कोविड के टाइम हुआ था या नाइन इलेवन के टाइम हुआ था, जहां लोग मर रहे हैं और बहुत ही बड़ा सिस्टमेटिक इशू आ गया, तो बात अलग है, यहाँ नहीं तो ऐसा होता नहीं है। तो बेसिकली वो तो सितंबर में ही रेट करेंगे, लेकिन रेट करें कट करेंगे ऐसा तो लग ही रहा है अभी, क्योंकि इतना सारा बवाल मच गई है अभी, तो उनको कुछ करना पड़ेगा। हाँ, लेकिन इमरजेंसी में अभी वो लोग लगता नहीं है कुछ करने वाले, और मार्केट अपने आप संभल जाएगा। और this is how market forces work. तो क्या मार्केट क्या कैसा है कि ये ऐसा ही है मार्केट। देखो ओवर रिएक्शन हमेशा आता है, वो डाउन साइड हो ओवर रिएक्शन या अप साइड ओवर रिएक्शन हो। मार्केट अगर कहते हैं कि भाई एग्जैक्ट इतना ही बढ़ेगा, एग्जैक्ट कम होगा, तो फिर मार्केट मार्केट नहीं रहता ना। अगर आप कैसे पैसे कमाओगे, unless unless there is a no, कहते हैं ना कि अनसर्टेनिटी नहीं रहती है मार्केट में। इसलिए तो मार्केट में जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ, one plus one is equal to two नहीं होता है, वन प्लस वन फोर भी होता है, वन प्लस वन इलेवन भी होता है, वन प्लस वन जीरो भी होता है, कुछ भी हो सकता है मार्केट में, क्योंकि वो इमोशन से ज्यादा चलते हैं। जब लोग पेसिमिस्टिक्स होते हैं तो मार्केट बहुत ही गिरता है, जब मैं बुलिशनेस आती है तो मार्केट छप्पड़ फाड़ के गिरता है। आप देख लो हमने पच्चीस हजार किस तरह से लेवल टच किया है, ऑलमोस्ट इलेक्शन के टाइम हम लोग इक्कीस हजार पहुंचे थे, पच्चीस हजार पहुंच गए। और ये है बिहेवियर मार्केट का। अब रिटेल इन्वेस्टर जब आते हैं तो कहते हैं ना पूरी नो, जैसे कल कुछ मिलने नहीं वाला उस तरह से बाय करने लगते हैं। जैसे कल ही हुआ ना, दस हजार करोड़ का बेसिकली एफ I I ने सेलिंग की और डी I ने कितनी की, अराउंड नाइन थाउजेंड करोड़ तो उन्होंने ही सेलिंग कर दी और बाइंग कर दी उनके सामने। एक आध हजार करोड़ रिटेल इन्वेस्टर ने शायद बाई कर लेंगे। तो जो माल चेप के जा रहे एफ I I, वो अब डीआईआई बाय कर रहे हैं। अगर एक, एक अच्छा एक रिपोर्ट था इकोनॉमिक टाइम्स में, उसमें लिखा था कि 17.7% कुछ एफआईआई की बेसिकली होल्डिंग है इस मार्केट में, और अभी हम लोग डीआईआई की बात करें तो वो 16.7 तो ऑलरेडी पहुंच गए, तो यानी बहुत ही कम गैप रहा है एफआई और डीआई की बाइंग में। That shows the retail investor काफी इन्वॉल्व, और कुछ साल में आप देखोगे कि एफआई डीआई की बेसिकली होल्डिंग बहुत ज्यादा होगी कंपेयर टू एफआई। और ये डीआई कौन है? डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन, ये जो म्यूचुअल फंड, एसआईपी और आप लोग और रिटेल इन्वेस्टर, तो ये सब आगे जाके बने हुए, तो इसलिए हम लोग कहते हैं ना कि हम लोग तो पूरे अलग ही चल रहे हैं वर्ल्ड मार्केट से। कल मार्केट सब जगह मार्केट 15-20%, ताइवान, कोरिया सबने तो उल्टी सर्किट लगाती थी, अब हम लोग सिर्फ 4% गिरे अभी तक ऑल टाइम हाई से, और अभी तो आज वापस रिकवरी हो गई तो 4% से भी कम हो गया। कहने का तात्पर्य यह है कि बहुत ही सॉलिड बाइंग रिटेल इन्वेस्टर के थ्रू आ रहा है। वो लोग लिटरली राह देख रहे हैं कि कोई गिरेगा तो हम लेंगे, ओके, और कोई पैनिक नहीं होता है। जैसे कल हुआ ऐसा, ऑनेस्टली स्पीकिंग, अब हमारे भी थाउजेंड्स ऑफ क्लाइंट्स है, मेंबर्स है ना, किसी ने फोन करके ऐसे नहीं बोला कि भाई क्या करूँ, ये हो गया वो हो गया, नहीं, सब लोग का सबका क्वेश्चन था क्या हम लोग अभी बाय कर सकते हैं, क्या हम लोग कुछ लोग का तो ऐसा है कि भाई हम लोग थोड़ा पैसे उठा के बाहर से हम लोग क्या करें, बाय करें। नहीं, ये सब नहीं करना है, क्योंकि यार देखो जितना सेविंग है उतना ही इन्वेस्ट करो, लीवरेज मत करो ये सब मार्केट में, क्योंकि at the end of the day वो आपको बैकफायर कर सकता है। Please F N O, future and option करने की कोई जरूरत नहीं है, ऐसे ही लॉन्ग टर्म में पैसा बना के देगा। 21,000 से 25,000 में जिसने भी लॉन्ग टर्म पकड़ के चले हैं वही कमाते हैं, करेक्ट नो। वो आप ट्रेडिंग में 5-10% से खुश हो जाओगे तो आप बड़ा गोल अचीव नहीं कर पाओगे। तो coming back to global thing no, नहीं तो मैं यहाँ चला जाऊंगा। तो ग्लोबल थिंग में यही है कि बेसिकली uh, अभी संभल गई है चीजें, लेकिन क्या we are out of the woods, क्या आगे जाके प्रॉब्लम आ सकती है? तो 100% आ सकती है। येन क्रेडिट रेट का कितना इम्पैक्ट आएगा वो हमें पता नहीं है। यूएस अगर हम लोग विक्स की बात करें वो ऑलमोस्ट 65 पहुंच गया था कल, वो कूल ऑफ होके 38% आ गया है। ओके, अभी भी वो 20% के नीचे जाना चाहिए तो एक स्टेबिलिटी आएगी मार्केट में, नहीं तो तब तक ये volatility बहुत हाई होगी। सडनली शाम को कोई न्यूज आया सडनली वापस गिरने लगेगा, करेक्ट। तो अभी तो मार्केट स्टेबल लग रहा है, आज जब तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करूँ मार्केट स्टेबल लग रहा है, लेकिन don't take it for granted कि भाई ये सब सही है, क्योंकि at the end of the day interest rate cut होगा सितंबर में, होपफुली वहां से थोड़ा मामले संभलेगी। और इसराइल और ईरान का जो चल रहा है अभी तक तो कुछ हुआ नहीं है बाय गॉड ग्रेस, अगर लेकिन वहां कुछ होता है तो वापस पंगा चालू हो जाएगा। अभी ऑयल नीचे गया है तो एक, एक बेनिफिशियल है। एंड कुछ कुछ लाइक काफी साइकिल क्वेश्चन है कि वॉरेन बफेट ने 50% अपना स्टेक बेच दिया एप्पल का और वो 22 से 24 लाख करोड़ के कैश में बैठे हैं। तो क्या उन्होंने उनको कुछ पता है जो हमें पता नहीं है? सी वॉरेन बफेट देखो at the end of the day उनके पास ये इंश्योरेंस के पैसे होते हैं, they have to be conservative. और अभी वॉरेन बफेट भी इस एज में मुझे नहीं लगता कि इतने रिस्की एसेट्स बाय करते हैं ना, वो थोड़ा कंजर्वेटिव ही खेलना चाहते हैं और कुछ होगा लॉजिक उनका। लेकिन हाँ, आप बोलोगे नहीं नहीं ये तो मार्केट रिवर्स हो गया, यानी वॉरेन बफेट की थियरी खत ना हो, गलत हो गई। अब ये हम लोग बोल नहीं सकते क्योंकि एक दिन के बिहेवियर से पता नहीं चलता है ना। अभी हमें देखना पड़ेगा नेक्स्ट 2-3 वीक या जब तक ये इंटरेस्ट रेट कट नहीं होता है फ्रॉम द फेड, ये माहौल कैसे रहता है, ये माहौल क्या यहाँ ही रहेगा या गिरेगा। लेकिन ये एक चीज़ तो पक्की है कि एक तरह से अपना भी एक इंडेक्स का टॉप 25,000 का जो बन गया वो थोड़े टाइम रहेगा, क्योंकि अनलेस अनलेस हाँ कुछ ऐसे रिजोल्यूशन आ जाए यू सॉरी जापान में और यूएस में जिससे लगे कि हाँ भाई अभी रिकवरी पक्की, तो वापस हम लोग 25,000 टच कर सकते हैं। नीचे की साइड डाउनफॉल, इसलिए हर एक लेवल पे बाइंग आ रही है, इसलिए सपोर्ट हर जगह पे मिल रहा है। अब देखो कल हम लोग सिर्फ 4% गिरे थे, ओके, चार ही नहीं, तीन, तीन, तीन परसेंट के आसपास, ढाई से तीन परसेंट के। अब वर्ल्ड मार्केट देखो सब नौ नौ दस दस परसेंट गिरे हुए हैं, तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग कहते हैं ना बाइंग है यहाँ इंडिया में। अब हम बात कर ले कि यूएस रिसेशन अभी तो लग नहीं रहा है आने वाला है, येन के रेट होपफुली थोड़ा संभल गया है और कोई रिजोल्यूशन आएगी अथॉरिटी से जिससे संभल जाएगा। सॉरी गाइस, और वो एक है। और तीसरा है जियोपॉलिटिकल क्राइसिस। तो जियोपॉलिटिकल क्राइसिस में भी पता नहीं है क्या होने वाला, लेकिन अभी तक तो कोई बात ऐसी आई नहीं, तो चलो टेकन फॉर ग्रांटेड कि यहाँ भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। रही बात क्यू वन की रिजल्ट की, हाँ वो थोड़ा प्रॉब्लम है, लेकिन होपफुली वो भी अभी जो रिजल्ट बाकी है वो ठीक ठाक आएंगे, लेकिन इतने भी खराब नहीं है, लेकिन इतने अच्छे भी नहीं है। अब उतने भी अच्छे नहीं है जिससे हम लोग ऑल टाइम हाई टच करें, ऑनेस्टली स्पीकिंग उतने भी अच्छे नहीं है। काफ़ी मीडिया में पर्सन है कि हमने तो बोला था कि 22,500 हो जाएगा, 22,000 जाएगा, ये होगा वो होगा, क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ। मैं ऐसा नहीं बोला ये आ नहीं सकता, लेकिन द थिंग इज नो, कभी-कभी जब भी आपकी री रेटिंग होती है इकोनॉमी की तो उसमें आपका पी मल्टीपल बढ़ता है। इंडिया का पी मल्टीपल बढ़ा है। India is one of the fastest growing country. और आप देखो आजू बाजू आपके माहौल देखो, बांग्लादेश का आपने देखा अनरेस्ट कैसा हो गया, क्योंकि उनके प्रेसिडेंट को आ जाना पड़ा इंडिया, फिर आई थिंक अभी लंदन है, श्रीलंका में बड़ा प्रॉब्लम है, पाकिस्तान में तो ऑलरेडी प्रॉब्लम है, नेपाल में भी थोड़ा ऊपर नीचे चलता रहे, तो अपने और चाइना, चाइना तो ऑलरेडी बड़े प्रॉब्लम है।
जिस तरह की उनकी इकोनॉमी है वो स्टिमुलस डालते जा रहे हैं रियल एस्टेट में ये वो करके, तो हर जगह आप देखो तो इकोनॉमी, सभी इकोनॉमी इतनी सही नहीं है। तो इंडिया में चलो बाय गॉड ग्रेस ये एक अच्छी बात है कि भाई हमारी इकोनॉमी स्टेबल है। ऐसे जो बांग्लादेश में हुआ, श्रीलंका, वैसी चीज़ें होपफुली यहाँ नहीं हुई। इवन पाकिस्तान में भी इमरान खान को पकड़ लिया था, जेल में डाल दिया था, आपको पता है। ऐसी चीज़ें यहाँ नहीं होती तो वो अच्छी बात है, होपफुली ऐसे ग्रो करेंगे। लेकिन कंडीशन अगर हम लोग ये सब देखें, ताइवान की बात करें तो भाई हमेशा डर रहता रहता है कि भाई चाइना कभी भी उनको अटैक कर सकती है। जब आपके जियोपॉलिटिकल क्राइसिस इतने खराब होते हैं, even the Middle East situation is not good, India is one of a country no जो आपको सेफ इन्वेस्टमेंट का मौका देती है। और एफ आई आई कभी ये भूलेंगे नहीं। एफ आई आई अभी निकल रहा है, एफ आई आई I think अभी तक उन्होंने डेढ़ लाख करोड़ का कुछ सेल कर दिया होगा, one lakh thirty thousand crore और डेढ़ लाख के आसपास, जबकि इंडिया में डी आई आई ने already two two lakh sixty thousand crore का बाइंग कर ली उसके सामने। तो एफ आई आई निकले, लेकिन ये एफ आई आई ऐसी बला है ना कि अगर कुछ सब कुछ सही हो गया, आप एक दो को शायद ये तीन छः महीने में ना वापस fifty basis seventy five basis interest rate cut हो गया यू फेड के तहत, तो ये वापस आ जाएंगे। ये तो ऐसा ही है, ये कभी भी आ जाएंगे, उनको पैसे कमाने से मतलब है, तो वो जल्दी निकल भी जाएंगे आपके मार्केट से और जल्दी आ भी जाएंगे। तो उससे अपने को इतना टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि जब तक अपना डी आई आई का सपोर्ट है guys, you don't have to worry about it. तो आप बोलोगे क्या ये वैल्यूएशन जस्टिफाई? हाँ, कुछ पॉकेट में जस्टिफाई नहीं है जहां ओवर वैल्यूएशन, तो वो स्टॉक्स आपको ढूंढ के you have to take a decision कि क्या हम लोग निकल जाए या क्या करें, क्योंकि at the end of the day अच्छा स्टॉक जो ओवर वैल्यू नहीं वो ही आपको आगे जाके अच्छा रिटर्न देगा, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम यही होती है कि जब मार्केट इतना ऑल टाइम हाई पे होते हैं तो अच्छे स्टॉक सस्ते नहीं मिलते हैं, या तो आपको रिस्क लेके ऐसे स्टॉक सिलेक्ट करने पड़ते हैं ना जो मे बी दो साल तीन साल में अच्छा करे, लेकिन उसमें रिसर्च भी उतना करना पड़ता है। और गाइस होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। गाइस वीडियो अच्छा लगे तो do like and share this video, मैं भूल जाता हूँ हमेशा, and do share it to everyone. And also आपके कोई क्वेश्चंस है तो please put it in the chat. मैं ऑलमोस्टली सभी कमेंट्स को आंसर देता हूँ रिलेटेड टू आपके स्टॉक की क्वेरीज है या सेक्टर की क्वेरीज है। मैं सेबी रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट हूँ गाइस, तो आप डालिए, I will answer your questions also. And so that is the thing. चले तो वापिस बात में बात करते हैं कि भाई अभी करना क्या है। At the end of the day करना तो यही है कि भाई overall things are much more stable, लेकिन यहाँ से भी अगर नीचे आता है आई थिंक आपको बाइंग स्टार्ट रखनी है। एट द एंड देखो, हम एक चीज समझ लो कि इंडिया कम गिरेगा लेकिन ऊपर ज्यादा जाएगा, तो ये फिलोसॉफी हमेशा है। हम लोग वर्ल्ड मार्केट से कम ही गिरेंगे क्योंकि जिस तरह से इंडियन इकोनॉमी, और हम लोग भागेंगे भी ज्यादा वर्ल्ड मार्केट से, तो ये कंडीशन आपको हमेशा, ये रूल हमेशा ध्यान में रखना और इस तरह से ही इन्वेस्ट करना है।
देखो, ये हर एक इकोनॉमी की कंडीशन अलग है, अपनी इकोनॉमी की कंडीशन। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हम लोग कंप्लीटली आइसोलेटेड है या हमें कुछ देखना ही नहीं है, ये सब इग्नोर करना है, नहीं, इग्नोर नहीं करना है, लेकिन ये सब चीज़ें के वजह से हमें उसका फ़ायदा उठाना है। फ्रॉम फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी हम लोग थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने जा रहे हैं, तो ये एक चीज़ तो तय है कि हमारा जो डिपेंडेंसी इन सब कंट्री में बने है, क्योंकि उनके पैसे भी यहाँ आके इन्वेस्ट होंगे। हम लोग आज बच इसलिए गए क्योंकि जापानीज कैरिंग ट्रेड का जो था पैसा वो इतना आया नहीं है, मे बी दस बीस हजार करोड़ या समथिंग आया, वो कुछ नहीं compare to the our market situation. Okay, तो इसलिए हम लोग बच गए, लेकिन आगे जाके भी बहुत पैसा आएगा, तो ये सब कंडीशन रहेगी। लेकिन एज ए इन्वेस्टर आपको तो यही देखना है कि भाई अगर कंपनी अच्छी है, अच्छे वैल्यूएशन में मिल रही है तो कोई दिक्कत नहीं है, इन्वेस्ट करो और ओवर द इयर्स आपको अच्छा कमा के देगी। चले यहाँ तक ही रखते हैं गाइस, लेट्स होप यहाँ से अपनी रैली स्टार्ट ही है, जो रीस्टार्ट हुए होपफुली ये चालू रहेगी। बने रहे गाइस, एवरी डे हम लोग यूट्यूब वीडियो में आते हैं आपको जो सिनारियो समझाने के और स्टॉक्स रिकमेंडेशन स्टॉक्स रिलेटेड कोई भी क्वेरी वो सॉल्व करते हैं। तो thank you very much guys and I will see you soon next time, bye bye.